बच्चों यहाँ पर जो क्वेश्चन आपके सामने है काफी अच्छा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। देखिए क्वेश्चन यहाँ पर ये है कि अपने पास बच्चों एक मासलेस वायर है, ठीक है, मासलेस वायर है और इस मासलेस वायर को आपने एक रिजिड सपोर्ट से, अ, सस्पेंड कर रखा है और इसके फ्री एंड पर हमने क्या किया, एक लोड अटैच कर दिया, ठीक है, इस तरीके से कि यहां पर एक वायर है, रिजिड सपोर्ट से यहां से आपने सस्पेंड कर रखा है और फ्री एंड पर एक लोड आपने अटैच कर दिया है मास एम का। इस वायर की length, cross sectional area, Young's modulus, ये सब आपको यहां पर गिवन है। अब बच्चों आपको पता है जैसे ही आप इसको अटैच करोगे क्या क्या होगा, अ, इस चीज को थोड़ा अच्छे से समझिएगा कि जब आप इस लोड को इससे अटैच कर देंगे तो बच्चों इस लोड की वजह से क्या होगा, इस वायर में एक्सटेंशन होगा, स्ट्रेच होगा ये वायर। और आपको पता है कुछ स्ट्रेच होने के बाद, काफी इंपॉर्टेंट लाइन है, इसको ध्यान से सुने, कुछ स्ट्रेच होने के बाद ये परमानेंटली यहीं पर रुक जाएगा। मतलब कि जब तक लोड अटैच रहेगा तब तक ये इक्विलिब्रियम में रहेगा। यही तो होता है कि अगर आपके पास प्रैक्टिकली इस चीज को थोड़ा सोचो, ठीक है, कि अगर कोई वायर है और उस वायर पे आपने जाके लोड अटैच कर दिया तो क्या होता है, क्या वो ऑसिलेट करने लगता है? नहीं। आप जब उस पर लोड अटैच कर देते हो, ठीक है, तो आप कुछ देर बाद देखते हो कि मतलब कि वो अपनी जगह से थोड़ा सा नीचे आएगा और उसके बाद वहीं पर परमानेंट रुक जाएगा, ठीक है, जब तक लोड अटैच रहेगा वहीं पर रुका रहेगा वो। यानी कि बच्चों अगर आप ध्यान से देखो तो जब ये अपनी नेचुरल लेंथ में रहा होगा उस टाइम पर जब हमने इस पे लोड अटैच किया तो ये कुछ नीचे आया और उसके बाद ये परमानेंट रुक गया। मतलब कि आप ये कह सकते हो कि ये इक्विलिब्रियम पर रेस्ट में आ गया, इक्विलिब्रियम पर रेस्ट में आ गया। मतलब कि क्योंकि कोई चीज अगर परमानेंट रुकी हुई है इसका मतलब बच्चों उस, उसकी वेलोसिटी भी जीरो है और उस पर नेट फोर्स भी जीरो है, ठीक है, ये सारी चीजें। चलिए तो सबसे पहले इसमें हमें फाइंड करना है एक्सटेंशन कितना होगा वायर में। चार अलग-अलग पार्ट हैं, चारों सॉल्व करेंगे, बहुत अच्छे समझिएगा। पहला पार्ट है बच्चों एक्सटेंशन इस वायर में कितना होगा, ठीक है। तो इसको आप ऐसे देखो कि इनिशियली बच्चों ये वायर ऐसे था और अपनी नेचुरल लेंथ में था और इसकी नेचुरल लेंथ यहां पर कितनी है, एल है, ठीक है, और हमने इस पर कोई भी लोड अभी अटैच नहीं किया है। अभी आप जैसे ही बच्चों यहां पर एक लोड अटैच करोगे तो लोड अटैच करने के कुछ देर बाद, है ना, थोड़ा टाइम लगता है इसमें, कुछ देर बाद आप देखोगे कि थोड़ा बहुत इसमें एक्सटेंशन या स्ट्रेचिंग आ चुकी है। जैसे मान लीजिए बच्चों लोड अटैच करने के बाद ये ऐसा हो गया, ठीक है। तो अगर आप यहां से कंपेयर करें तो ये कुछ बच्चों इसमें स्ट्रेचिंग आ चुकी है। सपोज एक्स यहां पर स्ट्रेच हो गया, एल तो यहां से पहले ही था, एक्स बच्चों यहां पर स्ट्रेच हो गया, या डेल्टा एल आप ले सकते हो जो चाहो।
लेकिन बच्चों ऐसा नहीं हुआ कि ये ऑसिलेट करने लगा हो, है ना, एक्स स्ट्रेच होने के बाद रुक गया। अब आप इस चीज को समझो बहुत अच्छे से कि मतलब जब ये नेचुरल लेंथ में था तब तो कोई दिक्कत नहीं, और जब आपने वेट यहाँ पर कनेक्ट किया तो धीरे धीरे स्ट्रेच होते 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 यहाँ जाके परमानेंट रुक गया। मतलब बच्चों इस पोजीशन पर अगर आप देखो तो इस पोजीशन पर अगर हम देखें तो एक तो इसकी वेलोसिटी जीरो हो चुकी है परमानेंट, ये मूव करते हुए नहीं दिखाई दे रहा, रेस्ट में है ये। और दूसरी चीज बच्चों यहाँ पर ये कि इस पर नेट फोर्स भी जीरो है, क्योंकि अगर नेट फोर्स जीरो ना होता तो मूव करता। भाई मूव नहीं कर रहा इसका मतलब वेलोसिटी तो जीरो है ही, और परमानेंट रुका हुआ है इसका मतलब फोर्स भी इस पर जीरो है, ठीक है ना। इस चीज को बहुत अच्छे से समझे। मतलब हम ये कह सकते हैं कि नेचुरल लेंथ से इक्विलिब्रियम पर हम जा रहे हैं, ठीक है। तो वेलोसिटी भी जीरो, फोर्स भी जीरो, परमानेंट यहीं रुका रहेगा। क्योंकि बच्चों इस पर फोर्स जीरो हो चुका है, मतलब इस पर फोर्स जीरो है, तो चलिए हम एक बार फोर्स बैलेंस कर देते हैं। तो हमें पता है कि आप इसको चाहे जैसे कर लो, आप यहाँ पर, अ, stress is equal to Y into strain उससे भी सॉल्व कर सकते हो, और मैंने आपको एक स्प्रिंग की एनालॉजी बताई थी, वहाँ से भी सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए हम इसको ऐसे ही कर लेते हैं। स्ट्रेस बच्चों कितना होगा, इसमें जो भी फोर्स है, ठीक है, इसमें जो भी फोर्स है, मान लीजिए टेंशन फोर्स है तो tension force per unit area is equal to Y, और बच्चों इसमें स्ट्रेन कितना है, तो स्ट्रेचिंग हुई है एक्स की और ओरिजिनल लेंथ यहाँ पर एल है, तो आप इसी से सॉल्व कर सकते हो। तो यहाँ से अगर देखें, अच्छा क्योंकि बच्चों इस पर फोर्स जीरो है, इसका मतलब ये कि यहाँ पर जो टेंशन फोर्स होगा और यहाँ पर जो एमजी होगा वो बैलेंस होंगे, टेंशन फोर्स और एमजी बैलेंस हो गए, यानी टेंशन फोर्स की जगह एमजी रख दो, तो एक्स की वैल्यू जो आपको मिलेगी वो कितनी मिल जाएगी, M G L divided by A Y. वैसे ये चीज बच्चों हम पहले भी फाइंड कर चुके हैं, इसमें कुछ नया नहीं था, लेकिन जो समझना है वो ये है कि इस पॉइंट पर ये परमानेंट रुक गया है। परमानेंट रुकने का मतलब, रुकने का मतलब वेलोसिटी जीरो और परमानेंट का मतलब फोर्स जीरो, ठीक है। और यहाँ से यहाँ पर हम आ रहे हैं, ठीक है। अब जो भी हमें बताना है बच्चों इसी प्रोसेस के अंदर बताना है। तो ये तो बच्चों यहाँ पर क्या हो गया, एक्सटेंशन हो गया, इतने एक्सटेंशन के बाद ये रुक गया, रुक गया मतलब फोर्स भी जीरो और वेलोसिटी भी जीरो। अब देखिए आपसे पूछा है इस प्रोसेस से इस प्रोसेस में, मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक इस प्रोसेस के अंदर work done by force of gravity क्या होगा, मतलब ग्रेविटी कितना वर्क करेगी। या फिर आप इसको ऐसे भी बोल सकते हो सेकेंड पार्ट में, अ, आप इसको ऐसे बोल सकते हो बच्चों, यहाँ पर डिक्रीज इन, आप इसको ऐसे बोल सकते हो decrease in gravitational potential energy, decrease in gravitational potential energy. कौन सी एनर्जी, ग्रेविटेशनल एनर्जी की बात कर रहे हैं यहाँ पर, वो जो एमजीएच वाली एनर्जी होती है ना उसी की बात कर रहे हैं।
आप देखो जब ये ब्लॉक बच्चों मास एम का ब्लॉक कुछ नीचे जाएगा तो ग्रेविटेशनल एनर्जी तो डिक्रीज करेगी करेगी, ठीक है। तो कितने से डिक्रीज कर गई ग्रेविटेशनल एनर्जी, केवल अमाउंट बताना है आपको, क्योंकि ऑलरेडी मैंने यहाँ डिक्रीज लिख दिया है, तो आपको बताना है ग्रेविटेशनल एनर्जी में कितना डिक्रीमेंट आएगा। तो एम जी और ये अपनी जगह से कितना नीचे गया है, एक्स, एम जी एक्स, इतना ग्रेविटेशनल एनर्जी डिक्रीज कर रही है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक क्वेश्चन दिमाग में आपके ये आना चाहिए कि जो ग्रेविटेशनल एनर्जी डिक्रीज की है वो गई कहां पर, जो ग्रेविटेशनल एनर्जी डिक्रीज की है वो गई कहां पर, क्योंकि काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में तो दिख नहीं रही है, ब्लॉक तो रुका हुआ है, ठीक है। अगर इसकी जगह स्प्रिंग होती तो ये ब्लॉक बच्चों मोशन करते हुए दिखाई देता, लेकिन यहां पर ऐसा नहीं हो रहा है। अगर इसकी जगह स्प्रिंग होती तो याद करिए स्प्रिंग से जब आप एक ब्लॉक को अटैच करते थे और वो ब्लॉक जब अपनी इक्विलिब्रियम पे पहुंचता था तो वो मैक्सिमम वेलोसिटी से मोशन कर रहा होता था, यानी कि वहां पर जो ग्रेविटेशनल एनर्जी डिक्रीज करती थी वो काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट होती थी और कुछ स्प्रिंग में जाके स्टोर होती थी, यही होता था। लेकिन बच्चों यहां पर अगर आप देखो तो इस पोजीशन पर तो ब्लॉक को हमने छोड़ा ही था यहां से, और जब ब्लॉक इस पोजीशन पे है तो अगर आप देखो बच्चों यहां पर बिल्कुल क्लियर दिखाई दे रहा है, ठीक है, कि यहां जाके वो परमानेंट रुक गया है, इसका मतलब इसके पास काइनेटिक एनर्जी तो नहीं है, ठीक है। चलिए तो थोड़ा थोड़ा सोचिए इसके बारे में। अगला पार्ट बच्चों यहां पर क्या है, अगला पार्ट ये है कि आपको बताना है इलास्टिक एनर्जी कितनी इस वायर में स्टोर होगी, stored elastic energy, stored elastic potential energy. अब देखो इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी के लिए आप चाहो तो हाफ के एक्स स्क्वायर का फॉर्मूला यूज कर लो और के की जगह ए वाई अपॉन एल रख देना, या फिर एनर्जी डेंसिटी फाइंड करके वॉल्यूम से मल्टीप्लाई कर दो, दोनों ही ऑप्शन है। तो हम सीधे सीधे बच्चों हाफ के एक्स स्क्वायर लगा देते हैं, हाफ के एक्स स्क्वायर, तो हाफ के की जगह क्या लिख देंगे, ए वाई अपॉन एल, और बच्चों एक्सटेंशन कितना हुआ है, एक्स का हुआ है, तो यहां पर एक्स स्क्वायर। देखो एक तो इसको लिखने का तरीका बच्चों यहां पर ये है, दूसरा आप ऐसे भी कर सकते हो कि हाफ इसको ऐसे लिख दिया के एक्स इंटू एक्स, ऐसे भी तो लिख सकते हैं भाई। एक मेथड ये है इसको लिखने का, एक मेथड बच्चों ये लिखने का, हाफ के एक्स इंटू एक्स। और आपको पता है जो के एक्स है वो कौन सा है, टेंशन फोर्स ही तो है के एक्स, वो किसको बैलेंस कर रहा है, एम जी को, तो इसकी जगह हम एम जी रख सकते हैं, यानी ये हो गया बच्चों यहाँ पर M G into X by two, ठीक है, ऐसे भी कर सकते हैं। तो मतलब दोनों ही तरीके हैं, या फिर आप इसको ऐसे कर लो A Y upon L into X, है ना, यही तो लिखा है, A Y upon L into X, ये इधर आ जाएगा, है ना। इसकी वैल्यू भी बच्चों किसके इक्वल हो जाएगी, एम जी के इक्वल होगी, है ना। देखो A Y, A Y upon L into X की वैल्यू एम जी है, तो एम जी यहाँ रख दो तो भी यही आ जाएगा। तो M G x by two, छोटी छोटी बातों पर ध्यान देना कि ग्रेविटेशनल एनर्जी बच्चों कितना डिक्रीज कर रही थी, एम जी एक्स, जबकि वायर में कितना स्टोर हुई है, सिर्फ M G X by two stored हुई है। थोड़ा सोचिए इसके बारे में कि ग्रेविटेशनल एनर्जी में अगर हम देखें लॉस तो एम जी एक्स का हुआ है। जब ये ब्लॉक नीचे गया तो ग्रेविटेशनल एनर्जी एम जी एक्स से डिक्रीज हुई। अब हमें देखना पड़ेगा ना ये एम जी एक्स की ग्रेविटेशनल एनर्जी कहां पर गई, तो हमें पता चला आधा तो जाके इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी के फॉर्म में वायर में स्टोर हो गई, लेकिन हाफ एनर्जी कहां पर गई। यही हाफ एनर्जी काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में दिखनी चाहिए थी, लेकिन नहीं दिख रही है, तो गई कहां पर, हीट लॉस। कहां पर गई, हीट लॉस में। तो फोर्थ पार्ट यही पूछा आपसे कि इस प्रोसेस में हीट लॉस कितना होगा। तो बच्चों हीट लॉस होगा कितना, देखो ग्रेविटेशनल एनर्जी कितने से डिक्रीज की, एम जी एक्स। अब इस एम जी एक्स का हिसाब किताब अगर आप देखो तो इसमें से आधा यानी M G X by two, ये तो इलास्टिक एनर्जी में जाके स्टोर हो गया, और आधा हमें नहीं दिख रहा है, वो आधा बच्चों कहां गया, हीट लॉस में गया। ठीक है, हीट के फॉर्म में एनर्जी लॉस हो गई, कितना, M G X by two. यानी कि आप यहां पर क्या बोल सकते हो, देखो कि decrease in gravitational potential energy, तो ग्रेविटेशनल एनर्जी में जो डिक्रीमेंट होगा, ठीक है, वो कितना है बच्चों, एम जी एक्स, इतना ही है। इसका हाफ यानी कि M G X by two, ये बच्चों हो जाएगा इलास्टिक एनर्जी में stored elastic energy, stored in form of elastic potential energy. ठीक, तो आधा तो बच्चों इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी में स्टोर हो गया, और इसका आधा जो आपको कहीं नहीं दिख रहा है वो एक्चुअल में हीट में चला गया है, हीट लॉस में चला गया, हीट के फॉर्म में कन्वर्ट हो गया और लॉस हो गया सिस्टम से। ठीक है, ये चीज। अब देखिए क्वेश्चन कई तरह से आपसे पूछ सकता है, जैसे कि मान लीजिए आपसे पूछता है कि ब्लॉक एक्स डिस्टेंस नीचे आया, ब्लॉक एक्स डिस्टेंस नीचे आया, ये बताइए इलास्टिक एनर्जी कितनी स्टोर होगी। तो आपको पता है अच्छा ब्लॉक अगर एक्स डिस्टेंस नीचे आया है मतलब ग्रेविटेशनल एनर्जी एम जी एक्स से डिक्रीज हुई है, तो उसका आधा इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी के फॉर्म में स्टोर हुआ होगा, यानी आप, आपका आंसर होगा M G X by two. Question बच्चों ऐसे भी पूछा जा सकता है कि जब हमने ब्लॉक को अटैच किया और ये इसमें एक्स से ये स्ट्रेच हो गया वायर, तो इसमें आपसे पूछेगा कि अगर U amount of energy elastic energy के फॉर्म में स्टोर हुई है तो हीट लॉस कितनी है। तो ध्यान रखें बच्चों, जितना स्टोर हुआ है उतना ही लॉस हुआ है।
स्टोर कितना हुआ है? M G X by two, और हीट लॉस कितना हुआ है? M G X by two. तो जितना स्टोर हुआ उतना ही लॉस हुआ है। तो अगर वो बोल रहा है कि यू अमाउंट ऑफ एनर्जी इसमें स्टोर हुई है, तो आप बताएँगे यू अमाउंट ऑफ एनर्जी ही लॉस हुई होगी, ठीक है, हीट लॉस हुई होगी, ऐसे भी बता सकते हो। मान लीजिए आपसे क्वेश्चन कहता है कि ग्रेविटेशनल एनर्जी यू अमाउंट से डिक्रीज हो गई है, अब बताइए कितना हीट लॉस है, तो आप बताएँगे यू बाय टू। अब बताइए इसमें कितना एनर्जी स्टोर्ड है, आप बताओगे यू बाय टू। तो कैसा भी क्वेश्चन आए आप इसको बहुत आसानी से सॉल्व कर सकते हो। कई बार ये भी पूछ लेता है कि ग्रेविटेशनल एनर्जी में जो लॉस है और जो हीट लॉस है उसका रेशियो क्या है, तो भी आप कर सकते हैं, ठीक है। तो इन शॉर्ट इतना याद रखो कि जब ये ब्लॉक अपनी, अ, अपनी पोजीशन से एक्स डिस्टेंस नीचे जाएगा तो ग्रेविटेशनल एनर्जी जो एमजीएक्स से डिक्रीज हो रही है उसका हिसाब किताब ये है कि उसका आधा तो इसमें स्टोर हो गया जाके और आधा हीट लॉस में चला गया है, ठीक है। अब आप इसको नोट करो, फिर आगे बढ़ते हैं।